नमस्कार दोस्तों, अगर आप आधार कार्ड से निकासी बैंक ऑफ बड़ौदा का नहीं कर पा रहे हैं तो आपके लिए आ गया है समाधान 2023 के अंदर। अब आप ट्रांजैक्शन सक्सेस ही सक्सेस कर पाएंगे मेरी तरह। जैसे आप स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, जितने भी ट्रांजैक्शन है सभी का सभी सक्सेस। आप भी करना चाहते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा का निकासी आसानी से BOB AEPS transaction, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाले हैं। लेकिन दो बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, एक बातों से काम नहीं चलेगा। अगर आप भी बैंक ऑफ बड़ौदा का आधार निकासी नहीं कर पा रहे तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो निवेदन है चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ एक लाइक डिसलाइक जरूर कर लें, क्योंकि हम आपको ऐसे ही सही जानकारी लेके आते रहते हैं। क्योंकि aeps कंपनी जो है, बहुत सारी कंपनी या किसी भी कंपनी में aeps वर्क नहीं कर रहा है, लेकिन एक आपको यहाँ पे एक फार्मूला अपनाना पड़ेगा, जो कि दो बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। मेरी तरह सक्सेस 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 सभी ट्रांजैक्शन सक्सेस कर पाएंगे, एक भी ट्रांजैक्शन failed होगा ही नहीं। यहाँ पे आपको क्या बातों का ध्यान रखना है आज के इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। अगर आप भी बीओबी का AEPS Aadhaar withdrawal नहीं कर पा रहे हैं तो मेरी तरह आप भी सक्सेस ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाले हैं बीओबी का aeps transaction कैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं। आधार कार्ड से निकासी के दौरान अभी आपको मालूम होगा कि बीओबी का सर्वर में कहीं ना कहीं कोई समस्या है जिसके वजह से आप ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहे हैं और यहाँ पे अलग-अलग बातें सुनने को मिल रहा है। हम आपको बता दें कि फिंगरप्रिंट डिवाइस आपको क्या बदल लेना चाहिए, क्या आपको न्यू आईडी ले लेना चाहिए। तो ये दो बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन-कौन सा काम आपको करना पड़ेगा ताकि आप मेरे तरह आप सक्सेस ट्रांजैक्शन कर पाएँ सभी कस्टमर का, जो कि 2023 के अंदर न्यू अपडेट आ चुका है। हम आपका बता दें कि बहुत सारे कस्टमर से, बहुत सारे रिटेलर से हमने बात करने के बाद मालूम चला कि आपको फिंगरप्रिंट न्यू डिवाइस लेना पड़ेगा, पहला। दूसरा क्या है वो भी मैं बता देता हूँ। पहले तो आपको फिंगरप्रिंट डिवाइस एक न्यू की ज़रूरत पड़ेगा, जो कि बिल्कुल भी कोई अदर aeps में यूज ना हुआ हो। कोई भी कंपनी का आईडी ले तो अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट कंपनी में ना चलाएं। सबसे पहला गलती ये ना करें आप, क्योंकि बहुत सारे रिटेलर क्या करते हैं कि एक ही फिंगरप्रिंट को अलग-अलग कंपनियों में यूज करने लगते हैं। तो ये चीज़ों का ध्यान रखें। पहले तो आप नया फिंगरप्रिंट डिवाइस लेंगे और अलग-अलग आईडी में आप नहीं यूज करेंगे। aeps का बहुत सारी कंपनी आईडी देता है आधार विड्रॉल का, तो aeps कंपनी का अलग-अलग कंपनी के आईडी में यूज आपको वो फिंगरप्रिंट नहीं करना है जो आप न्यू फिंगरप्रिंट लेंगे। दूसरा विकल्प होगा बीओबी का aeps transaction start करने के लिए आपको न्यू आईडी की ज़रूरत पड़ेगा। न्यू आईडी कोशिश करें कि आप वैसे व्यक्ति के नाम पे लें जिसके नाम पे पहले से कोई aeps आईडी ना चल रहा हो किसी भी कंपनी में। यानी कि अगर आपके पास दो चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, एक तो नया आईडी होना चाहिए, दूसरा चीज़ एक आपका एक बायोमेट्रिक न्यू डिवाइस लेना पड़ेगा।